हेलो स्टूडेंट्स आज जसी क्लास एट दी रीडर बुक दे वीचों तैन्थ चैप्टर हर्यावल दे बीच बारे पढ़ांगे लेखक दस्दा है कि दूर तक तापदा मारुथल सी गरम हवामा रेत नू उड़ा रिया सन किसे समय उथे हरा परा जंगल हुंदा सी पर लोग पागला मांग रुख वड रहे सन इक फकीर ने उना नू किहा कि रुखा नू इस तरा वड़ वड के हो उजड जानगे पर लोग कई सालां तो रुख कटी जा रहे सन लकणिया वेच वेच के अमीर हो रहे सन उना फकीर दी गल नू मूरकता ही समझया हौली हौली रुख मुक गए फिर हडवी आई हडा दे पाणी नू सोखन लई रुख नहीं सन हडा ने बहुत तबाही मचाई ते उपजाओ मिट्टी नू रोड के लै गए इस परकार तर्ती उपर लोग पागला मांग रुख वड़ी जान लगवे हर रोज तेज हवा मा वागदियां ते तर्ती उपते रेत विछा के तुर जान दियां लेखक दाजदा है के एक वार अजेहा चक्खड चुल लिया के लोकां दे टारे तक उड़ाके लै गया अते लोका नू अनक्यासी थामावाल उड़ाके लै गया पिखु अते उजदा परिवार भी इस चक्खड समने ना टिक सके या पिखु ने अपनी पतनी ते पुत्तर नू जोर के फड़या हुया सी अन्तो ना नू जापया किसे ने उना अगे बाहां फिला दितनिया ओहु उना बाहां दे के रे विच अटक गये सान चक्खड दे थम्बनते जदो उसनू होश आई ता उसने देख्या कि चक्खड दी तेज गतीतों जिसने उसदी जान बचाई सी ओहो एक रुख सी ओह उसदी या लमकदिया टानिया विच हसके बाच गये सान पिखु ने सोचया कि विप्तादे समय इस रुख ने उसदी बहुत सहायता किती है पर पिखु ने आपनी लोडा दे लेई फिर तो उस रुख शुरू कार दितता पिखु ने उसदे पत्ते हरे देखके उसदे नेडे पाणी हून दी गाल सोची उसने डंगोरी नाल मिटी पुटके इक था तो पाणी प्रापत कार लिया अते उसने उसदी या टानिया नू वड़के इक कच्चा टारा बना लिया उना नू आपनी दे लई रुख दे फालवी मिल गए इस परकार पिखु ने आपनिया लोडा पूरिया करन दे लई उस रुख नू रुंड मुंड कार दितता इक फकीर जदो उसदे कोडो दी लंगया ता ओहु उस रुख दी दुर्जदशा देखके बहुत हैरान हुया उसने पिखु कदे रुख नहीं लगाए उसने केहा कि जेकर दुनिया इस परकार ही रुख दी अन्यवा कटाई कार दी रहेगी ता तरती उपर्व मनुख दा जीवन बहुत ओखा हो जावेगा इसी परकार ओहो कहनदा है कि ओहो उना दे कार्दे उत्ते उजाडे दा परच्छामा देख रहा है क्योंकि जेकर रुख नहीं होनगे ता जेहा ही होवेगा इस गल ने पिखुनू बेचैन कार दिता उसदा पुत्तर आलम बहुत कब्रा आ गया फकीर दी गल बात तो पिखु अते उसदे परिवार नू था था रुख लगाउन दी प्रेर ना मिली अते ओ फकीर दी क